Trader family में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि बुधवार के दिन मार्केट किस प्रकार काम करने वाला है, Nifty bank nifty के इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल क्या होने वाले हैं और आपको कल किस प्रकार से काम करना चाहिए। तो ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, आपको पूरा वीडियो देखना है, स्किप आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। अब चलते हैं और आगे बढ़ते हैं, लेकिन अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर लो। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उसको भी आप जाकर के ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि वहां पे आपको सभी प्रकार की अपडेट भी मिलती है और साथ में आप हमसे अपने ट्रेड के बारे में डिस्कस कर सकते हो, कोई सवाल है तो वो भी आप हमसे पूछ सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है तो आप बिल्कुल फ्री में हमारे अंडर में डीमैट अकाउंट भी ओपन कर सकते हो, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब चलते हैं सबसे पहले चार्ट के ऊपर। तो यहाँ पे हमने ओपन कर लिया है Nifty का डेली चार्ट, और यहाँ पे मैं Nifty का डेली चार्ट आपको बताऊं उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि कल वेडनेसडे है, ठीक है, और वेडनेसडे के दिन आप सोच रहे होंगे कि bank nifty की क्या है, एक्सपायरी होगी, ठीक है, लेकिन आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि bank nifty की एक्सपायरी वेडनेसडे को नहीं होगी। अब ये एक मंथली एक्सपायरी है, ठीक है, और साथ में ये एक ईयरली एक्सपायरी भी है, तो इस चीज़ का आपको ध्यान में रखना है कि अब यहाँ पे थर्सडे को ही Nifty और bank nifty दोनों की एक्सपायरी होंगी, जो कि काफ़ी बड़ी एक्सपायरी है इस दिन के लिए, तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। और यहाँ पे एक्सपायरी होगी ना थर्सडे को, तब तक मार्केट के अंदर यहाँ पे वोलेटिलिटी वोलेटिलिटी है वो काफ़ी ज़्यादा ऊपर नीचे की हो सकती है। मार्केट ज़्यादा नीचे नहीं गिरेगा और ज़्यादा ऊपर भी नहीं जाएगा, इस चीज़ का आपको ध्यान में रखना है। वोलेटिलिटी इंट्राडे के अंदर हो सकती है, यहाँ पे इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना रखना है। आपके हो सकते हैं कि स्टॉक्स हैं, पोर्टफोलियो हैं, वो परफॉर्मेंस ना दे रहे हो, लेकिन आपको इंडाइसेस के अंदर यहाँ पे उठापटक देखने को मिल सकती है। और हो सकता है अगर आप थोड़ा छोटा स्टॉप लॉस लेके चल रहे हो तो यहाँ पे दोनों साइड के स्टॉप लॉस बाइंग और सेलिंग के अंदर दोनों के स्टॉप लॉस भी हिट हो जाए, तो ये थोड़ा आपको सावधानी बरतनी है। क्यों सावधानी बरतनी है, मैंने आपको बताया है कि मंथली एक्सपायरी है Nifty और bank nifty दोनों की, साथ में यहाँ पे वॉल्यूम है वो काफ़ी ज़्यादा कम है, इस चीज़ का भी आपको ध्यान में रखना है। तो वॉल्यूम बहुत कम है, तो यहाँ पे ये भी काफ़ी ज़्यादा मैटर कर रहा है कि जो स्टॉक्स हैं उनके अंदर आप इंट्राडे कर रहे हो तो वहाँ पे भी थोड़ा स्प्रेड का भी ध्यान ध्यान में रखना है, वो मैंने आपको वीडियो के अंदर भी बता दिया था। अब चलते हैं यहाँ पे कि अब यहाँ पे डेली चार्ट क्या बोल रहा है। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि ये एक यहाँ पे पैटर्न बना हुआ है, ठीक है, यहाँ से जब ऊपर के अंदर गया ना ये मार्केट, ठीक है, तो यहाँ पे एक ये काफ़ी अच्छी रेड कैंडल बनी, उसके बाद में ये छोटी छोटी तीन कैंडल्स बनी है, ठीक है। तो मैं आपको थोड़ा सा एक ज्ञान देने की कोशिश करता हूँ, आज कैंडल स्टिक का एक पैटर्न बताता हूँ, ठीक है। तो एक यहाँ पे आप देखोगे कि एक कोई भी यहाँ पे बड़ी कैंडल बने, ठीक है, मैं थोड़ा सा इसको वापस क्लियर करता हूँ और इसको थोड़ा सा वैसे कर देता हूँ मैं ऊपर के साइड में, तो आपको थोड़ा ज़्यादा दिखेगा। यहाँ पे मैं आपको एक कैंडल ड्रॉ करता हूँ कि एक कोई भी यहाँ पे रेड कैंडल बनी, उसके बाद में तीन छोटी छोटी कैंडल्स हैं वो इस रेड कैंडल के अंदर ही बनती हैं, ठीक है। और फिर यहाँ पे एक रेड कैंडल बनती है बड़ी वाली। तो ये जो कॉम्बिनेशन होता है ना, दो रेड कैंडल और तीन ग्रीन कैंडल छोटी छोटी वाली, इसको यहाँ पे थ्री कंटिन्यूअस बियरिश कैंडल बोलते हैं, ठीक है, थ्री कंटिन्यूअस बियरिश कैंडल, ठीक है, कैंडलस्टिक पैटर्न होता है और ये एक नेगेटिव कैंडलस्टिक पैटर्न होता है। अब ध्यान रखना कि बात क्या है कि ये जो कैंडलस्टिक का पैटर्न है वो अगर मार्केट के अंदर जाकर के टॉप के पास में या रेजिस्टेंस के पास में बनता है और ये एक्टिवेट होता है। अब एक्टिवेशन का मीनिंग क्या है कि ये एक रेड कैंडल हो गया और तीन छोटी छोटी ग्रीन कैंडल हो गई और उसके बाद में एक रेड कैंडल और बननी चाहिए, जैसे कि यहाँ पे बननी चाहिए, और फिर उसके बाद में नेक्स्ट डे यहाँ पे ये वाली जो लास्ट वाली रेड कैंडल है उसका लो है वो ब्रेक होगा ना, तब ये जो पैटर्न है वो यहाँ पे एक्टिवेट हो जाएगा और वहां से मार्केट के गिरने के चांसेस हो जाते हैं, ठीक है। तो अभी तक आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे क्या बना हुआ है, यहाँ पे एक रेड कैंडल बन चुकी है और तीन छोटी छोटी ग्रीन कैंडल बन चुकी है और यहाँ पे एक रेड कैंडल बन सकती है। तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है, अगर वो पैटर्न बना तो बन सकती है, जरूरी नहीं है कि बने ही, ठीक है। और अगर बनती है तो फिर आपको एक्स्ट्रा कोशिश हो जाना है, क्योंकि उसके दिन फिर यहाँ पे वो अगर रेड कैंडल बनती है और उसका ब्रेक डाउन होता है तो ज़्यादा मार्केट नीचे आ सकता है, तो ये आपको देखना होगा। लेकिन अभी तक उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अभी ये पैटर्न भी हो सकता है कि ये यहाँ पे गया और थोड़ा पुल बैक लिया और ये अपसाइड के अंदर जाकर के इस वाले स्विंग को ऊपर निकालता है, तो ये अपसाइड में भी जा सकता है, वो भी कोई आपको डरने घबराने की जरूरत नहीं है। तो मैंने आपको जो यहाँ पे पैटर्न्स बन सकते हैं, प्रोबेबिलिटी है, वो मैंने आपको बताए हैं। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। अभी मार्केट के अंदर कोई भी सिचुएशन खराब नहीं है, ये आपको ध्यान में रखना है। 15 मिनट पे मैं आपको लेवल बता देता हूं। तो लेवल आपको देखना होगा, मैंने आपको बोला था ये वाला जो स्विंग हाई है इसके ऊपर मार्केट निकलेगा, जो कि यहाँ पे निकला, इसके ऊपर निकलते ही मार्केट के अंदर काफी अच्छी अपसाइड दिखी। और अब यहाँ पे आप देखोगे कि ये एक कंसोलिडेशन करके गया है लास्ट के अंदर, ठीक है। तो इस कंसोलिडेशन को आपको ध्यान में रखना है। अब इस कंसोलिडेशन को क्या ध्यान में रखना है कि मान लो कि ये यहाँ पे मैं एक लेवल बताता हूं आपको जो यहाँ पे अपसाइड का होगा 21,465 का ऊपर के अंदर आपको ध्यान में रखना है और 21,425 का लेवल है वो नीचे के अंदर आपको ध्यान में रखना है। ये एक कंसोलिडेशन जोन हो गई, ठीक है। अब इस कंसोलिडेशन जोन के अंदर ही कहीं यहाँ पे मार्केट ओपन होना चाहिए, या फिर थोड़ा सा अपसाइड में ओपन हो जाता है या फिर डाउन साइड के अंदर ओपन हो जाता है, तो वहां पे 5 टू 10 मिनट की रेंज देखनी है और फिर 3 मिनट का चार्ट लगा करके वहां पे रेंज का ब्रेकडाउन होता है, या फिर जैसे मान लो यहाँ पे अपसाइड में थोड़ा ओपन हुआ और फिर 3 मिनट का आपको चार्ट लगाना है, वहां पे एक रेंज देखनी है, उसका ब्रेकआउट होता है तो आपको बाइंग साइड में जाना है। और अगर मान लो थोड़ा सा गैप डाउन होता है या इस रेंज के अंदर भी ओपन होकर के कोई रेंज बनाता है ना, ठीक है, तो आपको 3 मिनट के चार्ट के ऊपर इंट्राडे के अंदर एंट्री लेनी होती है, उसका ब्रेकडाउन होता है तो आपको एंट्री लेनी है। तो यहाँ पे मैंने आपको बताया कि 21,465 का जो लेवल है वो अपसाइड में आपको ध्यान में रखना है और 21,425 का डाउन साइड में। ये एक रेंज बनी हुई है, इस रेंज के अंदर कहीं पे भी ओपन हो और ब्रेकआउट देता है जो कि 21,465 के ऊपर देगा तो आपका जो नेक्स्ट टारगेट होगा वो अपर साइड में 21,485 का होगा और उसके बाद में यहाँ पे जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस मिलेगा वो 21,535 का होने वाला है। और 21,535 एक बार निकल जाता है ना तो बड़े टारगेट हैं ऊपर के अंदर फिर से 21,580 से लेकर के, ठीक है, 21,580 से लेकर के 21,600 के आपको आते हुए दिखेंगे कल के दिन में ही। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। तो ये तो अपसाइड का हो गया। नीचे की बात करें, ठीक है, तो नीचे के अंदर 21,425 का जो लेवल है वो ब्रेकडाउन नहीं होना चाहिए क्योंकि ये काफ़ी अच्छा सपोर्ट एरिया है। अगर ये ब्रेकडाउन हो गया जो कि 21,425 है तो यहाँ पे जो सपोर्ट एरिया होगा वो 21,390 का होगा और वो ब्रेक हो गया तो 21,360 का यहाँ पे नेक्स्ट सपोर्ट होगा। 21,360 के बाद में 21,325 और 21,290 ये काफ़ी अच्छे सपोर्ट एरिया होंगे। तो यहाँ पे आपको मैंने बताया कि ये एरिया ब्रेकडाउन देता है, ठीक है, तो आपको ज़्यादा कोशिश रहना है और अगर ये ऊपर के अंदर ब्रेकआउट देता है तो आपको यहाँ पे बाइंग साइड में जाना है। तो ये Nifty के लेवल हो गए। bank nifty के अंदर हम देख लेते हैं तो bank nifty के अंदर भी यहाँ पे ये वाला जो चार्ट पैटर्न हमारा वन आवर के ऊपर बना हुआ है, इसी चार्ट पैटर्न के अंदर यहाँ पे अभी हम मान के चल रहे हैं कि ये फॉलो करेगा, ठीक है। तो अभी यहाँ पे आप देखोगे कि ये नीचे आया था, ऊपर गया और वापस नीचे आने के बाद में इसी यहाँ पे ट्रेंड लाइन है उसी के पास में क्या कर रहा है, कंसोलिडेशन दे रहा है। अब हो सकता है कि ये कंसोलिडेशन यहाँ पे देने के बाद में इस यहाँ पे ये जो ट्रेंड लाइन है उसका ब्रेकडाउन दे दे और ये वाला स्विंग एरिया है, ठीक है, ये वाला स्विंग एरिया, इस स्विंग एरिया के नीचे आने पर यहाँ पे काफी ज्यादा गिरावट होगी और यहाँ पे ये वाला सपोर्ट एरिया हमारा नेक्स्ट टारगेट होगा। लेकिन यहाँ पे मान लो जैसे ये वाली कंसोलिडेशन है, इस कंसोलिडेशन के अंदर ऊपर के अंदर निकलता है तो ये वापस से जो अपर साइड का ये जो चार्ट पैटर्न बना हुआ है हमारा, उस चार्ट पैटर्न के अंदर जाने की कोशिश करेगा। उसका जो फर्स्ट नंबर का टारगेट है ये वाला होगा स्विंग, दूसरा टारगेट ये, और यहाँ पे थर्ड जो टारगेट है वो आपका ट्रेंड लाइन का होना चाहिए, ट्रेंड लाइन को फॉलो करेगा। तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। वीकनेस कहीं पे भी आपको नहीं दिख रही है, इस चीज का आपको ध्यान में रखना है। अब यहाँ पे आप देखोगे अप साइड के अंदर इसके अंदर प्राइस के अंदर रिजेक्शन मिल रहा है, ठीक है, तो ये चीज भी आपको दिखनी चाहिए कि ये प्राइस के अंदर रिजेक्शन मिल रहा है तो अपसाइड में सस्टेन नहीं कर रहा है, हो सकता है कि ये नीचे आ जाए। तो ये चीज आपको देखनी होती है यहाँ पे इंट्राडे के अंदर काम करते हैं तो। तो अब यहाँ पे लेवल मैंने आपको वन आवर के ऊपर बताई, 15 मिनट पे चल के देख लेते हैं कि क्या हो रहा है। तो यहाँ पे भी आप देखोगे कि सेम सिचुएशन बनी हुई है, यहाँ पे भी एक कंसोलिडेशन बना हुआ है। तो इस कंसोलिडेशन के अंदर यहाँ पे एक रेंज बनी हुई है। अब मैं रेंज आपको अपर साइड की बताता हूँ कि 47,800 का लेवल आपको ऊपर के अंदर देखना है और 47,680 का जो लेवल है, ठीक है, 47,680 का लेवल है वो नीचे के अंदर आपको ध्यान में रखना है।
सैंतालीस हज़ार आठ सौ और सैंतालीस हज़ार छह सौ अस्सी का जो लेवल है वो आपको दोनों साइड की रेंज हो गई ये वाली। अब इस रेंज के अंदर ब्रेकआउट देता है तो ब्रेकआउट सैंतालीस हज़ार आठ सौ के ऊपर देगा, तो यहाँ पे आपको ऊपर के अंदर टारगेट देखने को मिलेंगे। मैं इसको अलग अलग लिख के बताता हूँ। ये रेंज हो गई अपर साइड की, और अपर साइड के अंदर आप देखोगे तो यहाँ पे सैंतालीस हज़ार आठ सौ का जो लेवल है वो आपका एक रेजिस्टेंस लेवल है। इसके ऊपर निकलने पर यहाँ पे जो नेक्स्ट टारगेट होगा वो सैंतालीस हज़ार नौ सौ बीस का होगा, ठीक है, सैंतालीस हज़ार नौ सौ बीस का इसके ऊपर निकलता है तो अड़तालीस हज़ार पच्चीस से लेकर के, ठीक है, अड़तालीस हज़ार पच्चीस से लेकर के पिचहत्तर तक के जो टारगेट है, अड़तालीस हज़ार पिचहत्तर तक के टारगेट है वो आपको देखने को मिलेंगे। और एक बार ये अड़तालीस हज़ार पिचहत्तर निकल गया ना तो फिर नेक्स्ट जो टारगेट होंगे वो अड़तालीस हज़ार एक सौ पिचहत्तर से लेकर के अड़तालीस हज़ार दो सौ पच्चीस के आपको देखने को मिलेंगे। और अड़तालीस हज़ार दो सौ पच्चीस के ऊपर टिकने के बाद में मार्केट के अंदर एकदम काफ़ी अच्छी ऊपर के अंदर रैली आपको देखने को मिलेगी। और जो फाइनल टारगेट होगा वो अड़तालीस हज़ार चार सौ पचहत्तर से लेकर के अड़तालीस हज़ार पाँच सौ पचास के आपको देखने को मिलेंगे। तो वो आपको टारगेट ध्यान में रखने हैं। नीचे की बात करें तो नीचे के अंदर यहाँ पे एक रेंज बनी हुई है, ये रेंज के अंदर ओपन होकर के ब्रेकडाउन देता है तो ब्रेकडाउन का लेवल होगा सैंतालीस हज़ार छह सौ अस्सी का, ठीक है, सैंतालीस हज़ार छह सौ अस्सी के नीचे अगर आकर के ट्रेड करना शुरू करता है, इसके ऊपर यहाँ पे ओपन होना चाहिए, फिर दस पाँच मिनट बिताना चाहिए और फिर सैंतालीस हज़ार छह सौ अस्सी को ब्रेकडाउन देता है ना, तो आपके जो सपोर्ट एरिया होंगे वो सैंतालीस हज़ार, यहाँ पे लिख देता हूँ सैंतालीस हज़ार पाँच सौ पिचहत्तर का आपका नेक्स्ट सपोर्ट एरिया होगा। और उसके बाद में यहाँ पे सैंतालीस हज़ार चार सौ पिचहत्तर से लेकर के सैंतालीस हज़ार चार सौ पच्चीस का एक काफ़ी अच्छा सपोर्ट एरिया है। इसको ब्रेकडाउन नहीं देना चाहिए, अगर इसको ब्रेकडाउन देता है तो फिर मार्केट के अंदर थोड़ा मंदी होगी और इंट्राडे के अंदर ही आपको सैंतालीस हज़ार तीन सौ पचास और सैंतालीस हज़ार दो सौ, ठीक है, सैंतालीस हज़ार दो सौ और सैंतालीस हज़ार एक सौ के लेवल हैं वो आपको देखने को मिलेंगे। तो ये bank nifty के लेवल हो गए। तो यहाँ पे मैंने आपको बताया है कि प्राइस एक्शन आपको देखना है और साथ में आपको वॉल्यूम भी देखना है, ठीक है, प्राइस एक्शन भी देखना है और वॉल्यूम भी देखना है। वॉल्यूम आप कहाँ पे देख सकते हो अगर आपको देखना है तो यहाँ पे bank nifty और Nifty के दिसंबर के फ्यूचर्स हैं, उनके चार्ट के ऊपर आप जाकर के वॉल्यूम देख सकते हो। तो आपको क्या देखना है, प्राइस रिजेक्शन तो नहीं मिल रहा है, किसी साइड के अंदर रेंज बन के ब्रेकडाउन तो नहीं हो रहा है। तो अगर ब्रेकडाउन हो रहा है, प्राइस एक्शन क्या बोल रहा है, उस हिसाब से आपको ट्रेड लेना है। और आपको अभी के लिए कम से कम आप मेरी रिक्वेस्ट मानोगे तो कम से कम आपको ये ट्वेंटी सिक्स दिसंबर हो गया और उसके बाद में फर्स्ट जो यहाँ पे जनवरी है तो वहाँ पे न्यू ईयर है, तो आप देखोगे कि करीबन करीबन यहाँ पे आप देखोगे फाइव दिसंबर, फाइव जनवरी तक कोई भी यहाँ पे ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं दिखाएगा मार्केट के अंदर काम करने के लिए, ठीक है। तो आपको यहाँ पे मान के चलो कि दस दिन है वो ज़्यादा कोशिश रह के काम करना है, और ज़्यादा कोशिश के अं-, अंदर क्या करना है आपको कि आपको फिफ्टी परसेंट क्वांटिटी के साथ में ही काम करना है, ठीक है, फिफ्टी परसेंट क्वांटिटी के साथ में ही काम करना है क्योंकि वॉल्यूम कम है, ठीक है।
और यहाँ पे मंथली और ईयरली एक्सपायरी है, तो यहाँ पे भी आपको ध्यान में रखना है। स्प्रेड यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा हो सकता है, तो इस चीज़ का आपको ध्यान में रखना है। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डीमैट अकाउंट आपके पास नहीं है तो आप बिल्कुल फ्री में हमारे अंडर में डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हो। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.